दोस्तों बिग बॉस के सीजिन 15 के लाइफ फीड में इस समय गर के अंदर तेजस्वी परकास और करन कुंद्रा को गर वालों की हरकतों के उपर काफ़ी गुस्सा आ चुका है और गर के अंदर आपको बता दे कि इस समय खाने के मुद्डे को लेकर बुरी तरीके से जगड़ा चल रहा है क्योंकि दोस्तों आपको बता दे कि आज दिन के समय गर के अंदर एक टास्क हुआ था जिसका प्रमो हमने हाँ एपिसोड के अंत में देखा भी था और किस तरीके से बिग बोस ने गर के समी कंटेस्टेंट को दंट देते हुए उनका जो राशन का सामान है वो पूरा छीन लिया था और इसी मुद्डे को लेकर इस समय गर के अंदर बुरी तरीके से जगड़े चल रहे हैं जहां पर उमर रियाज ने ये मुद्ड़ उठा रखा है कि हम तो गर के अंदर तीन बार खाना खाएंगे हमें किसी भी प्रकार की खाने की कोई कमी नहीं चीए तो वहीं दोस्तों दूसरी और टेजस भी गरवालों को समझा ली है कि आप दो टाइम खाना खा लीजिए लेकिन बर पेट खा लीजिए तीन बार खाना खाने से तो अच्छा है कि आराम से दो बार खा लीजिए वो भी भर पेट खाईए ताकि खाने की कमी महसूस ना हो तो वहीं दूसरी और आपको बता दे कि गर के सभी कंटेस्टें इन बूरी तरीके से आपस में जगरते पर दिखाई दे रहे हैं और कह रहे हैं कि अब तो समिता शेटी ने जिस प्रकार दंग दिलवाया है तो अब समिता का खाना भी हम नहीं बक्सने वाले और समिता के खाने को भी गरवालों के खाने में शामिल करेंगे दरसल दोस्तों आपको बता दे कि समिता शेटी का जो खाना है वो गलूटन फ्री आता है और वो गरवालों से काफी अलग होता है जिसके वज़े से अब घरवाले सोच रहे हैं कि किसी ने किसी तरह करके समिदा के खाने पर हमला कर दिये जाए फिलाल दोस्तों इस मुद्दे पर आख क्या विचार हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो पसंदाइब लाइक जरूर करें और बिग बॉस से जोड़ी हर खावर को सबस्पर ले जाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें